अलो स्टूडेंट्स आई रभी कमार फ्रॉम के वी सी आर पे अर्प मकामाथार्ट आज हम लोग एकोनॉमिक्स का फर्स्ट चेप्टर डेवलप्मेंट में हम लोग देखेंगे हमन डेवलप्मेंट रिपोर्ट है मनोर विकास रिपोर्ट किस तरह से त्यार किया जाता है और इसके माइने हैं इसके बारे में पहले हम लोग देखे थे कि डेवलप्मेंट के लिए उणकम the level of income के अधार पर यानि जो आई की अस्तर है उसको importance देते थे हम development के compare करने के लिए किसी भी country को या state को लेकिन यहाँ पर क्या है level of development because की अस्तर को major करने के लिए हमें in adequate major year यानि कि एक तरह से अब पर्याप्त है उन्हें पूर्न रुप से नहीं है level के पहले ही बताएं कि सिर्फ खाली income का level देखकर हम किसी भी country या state को हम develop नहीं कह सकते हैं इसके साथ साथ और भी बहुत सारे चीज़ होते हैं उनके अनुसार हम compare कर सकते हैं ठीक है तो development को major करने के लिए एक लाया गया है UNDP UNDP यानि United Nation Development Program यानि सयुप्त राष्ट दिकास कारी करा हम है UNDP के थू ही other state कोई भी country हो उसको compare किया जाता है किस सधार पर तो वहां कि जो लोगों के educational level of the people यानि वहां के लोगों का educational level कैसा है सैचनिक अस्तर किस टाइब का है अच्छा है या खराब है उसों से भी compare के जाता है और उन लोगों के health status यानि कि जो स्वास्थाए के स्थितिव उस देश में क्या है और per capita income यानि पर्ति व्यक्ति आए के base पर हम ही human development report मानो विगास report को तियार किया जाता है कूं तियार करता है human development report UNDP UNDP United Nation Development Program के दोवारा ही human development report तियार किया जाता है जिसमें कि people's के educational level उस देश का फिर वहां के लोगों के health status फिर वहां के लोगों का पर capita income किस तरह का है कितना है उसकी अधार पर UNDP है जो कि human development report त्यार करता है मानो विगास report ठीक है इसके बारे में हम लोग जाने तो यहां पर हम एक data देखते हैं जो development report है 2019 का ठीक है तो तो इसमें देखिए कि सम सम डाटा रिगार्ड इंडिया एंड इट्स दे नेवर्स पर 2017 यानि जो भारत के जो भारत और फिर उसके जो नेवर्स जो परोसी देश है उसके कुछ data दिया गया है उसके बारे में हम लोग जानेंगे और compare करके देखेंगे ठीक है तो सबसे पहले यहां पर दिया गया है data किसका तो 2017 में per capita income या gross national income यानि सकल रष्टी उत्पाद होता है किसी विदेश का उसमें per capita 2011 के अनुसार कितना डॉलर है उसके बारे में बताया गया है तो इसमें देखिए सिरलंका का दिया गया है फिर इंडिया का दिया गया है फिर मेनमार कैंट्री पाकिस्तान नेपाल बंगला देश तो इस six country के compare कर रहा है भारत और उसके पड़ोसी देश है सब सिरलंका मेनमार पाकिस्तान नेपाल और बंगला देश यहाँ पर capita income के बारे में बात किया गया है जो gross national income है और फिर life expectancy at birth यानि जो जन्म के समय जो संभावित आयू है उस देश का कितना है उसके बारे में बताया गए 2017 के data किसे है और फिर mean year of the schooling of the people यानि school जाने वाले यानि कि इसमें क्या literacy rate के बारे में बात कराए एवरेज निकाल दिया है इसमें mean माध्य जुन दोता है बिद्याल जोसत आयू ओ निकाला गया है कितना 25 वर्स के people या फिर उसे एभव के लोग क आयू कितना है mean year of the schooling of school जाने के लिए यानि literacy rate के बारे में बात कर रहा है कि वहाँ का सेचनिक दर कितना है ठीक है और फिर एक चीज़ है इसमें hdi rank यानि human development index human development index जो हुआ ओ उसमें किस देश का क्या rank है उसके अनुसार इसमें बताया गया है तो cool total human development index में 189 country का compare किया गया बताया गया 189 देश में को rank बनाया गया है ठीक है तो तो इसमें हम क्या देख रहे हैं जो हम compare करते हैं तो हमें देखने के लिए लगता है सर्प्राइज है इस तरह से अशरजनक लगता है कि जो सिरलंका है सिरलंका वो हर चीज में तो क्रोस नेशनल इंकम में इंडिया से ज़्यादे हैं फिर लाइफ एक्सपेंश एड़ वर्थ में इंडिया से दीख है फिर मीनियर अब अस्कूलिंग के लिए भी इंडिया से ज़्यादे है फिर एच डी आई जो रैंक हुआ वर्ल्ड में रैंक बनाया गया है इंडिया से कहीं बहुत ज्यादे है इसका 76 इंडिया 130 है यानि बहुत अधीक है आगे है सिरलंका तो इसा वाश्रजनक लगता है कि इंतना बड़ा देश होते हुए भी एक मात छोटा सा स्रिलंका से सभी डाटा में पीछे है इंडिया ठीक है ठीक है तो तो यहां पर हमने देखने के लिए क्या मिला इसके बारे में हम लोग जाने में है ठीक है तो यहां पर भी बताया गया है कि सर्प्राइज है एक तरह से जवा स्मॉल छोटा देश है जो इंडिया से सभी चीज में आगे है हर एक चीज में तो यहां पर जो हमारे जैसे और भी बिग कैंट्री है बड़ा देश है उनका लो रेंग में लो रेंग है ठीक है तो तेरल 1.6 में जब हम देखते हैं तो देखिए हैं कि नेपाल और जो बंगला देश है यह नेपाल और जो बंगला देश है वो ज्यादा पीछे नहीं है इंडिया से उसी के आसपास में है पर कैप्टा इंकम में अगर इंडिया से तुलना किया जा तो उसी के आसपास में है थोड़ा सा कम है ठीक है तो हमन डेवलप्मेंट इंडेक्स को इंप्रूव करने के लिए इंप्रूवमेंट के लिए इसमें बहु सारे सेजेशन को कल्कुलेट किया गया सेजेशन लिया गया है ठीक है और और HDI Human Development Index में और भी बहु सारे New Components यानि कि जो नए हटक चीज उसको जोड़ा गया New Components को जोड़ा गया Human Development Index में आड़ किये गया है ठीक है और एक चीज है हम देखते हैं कि यहाँ पर Human Development में जो भी जो भी इनपोर्टेंस है तो उसमें किसी खास कैंट्री के लिए कैंट्री के सिटीजन कोई भी देश का सिटीजन के लिए उसको इस रिपोर्ट में सामिल किया गया है तो वहाँ के लोगों के किस तरह से है तो वहाँ के लोगों के Health Facility के बारे में वहाँ के Education अबलेवल है की नहीं है और वहाँ के लोगों के कल्यान के लिए well-being के लिए सबसे अधिक जरूरी बताया गया है ठीक है इस तरह से मानो विकास रिपोर्ट है जो लोगों के Health Status देखता है कहीं विदेश के वहाँ के Per Capita Income के बारे में और फिर Educational Level वहाँ के लोगों के Educational Level क्या है इसके बारे में भी हमें बताता है कौन सा Index तो मानो विकास रिपोर्ट Human Development रिपोर्ट या फिर Index HDI कहीं है वो हमें बताता है उसी का Rank दिया गया है HDI Rank है Human Development Index Rank है पुरा वर्ल्ड का तो इसमें देखिएगा एक कब का है 2018 का है लेकिन 2020 में इंडिया का Rank थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है और जादे बढ़ गया है तो 131 हो गया है 2020 में Human Development Index में है ठीक है 131 है 2020 में 2020 में यह 31 नंबर पर आ गया है HDI Rank में इंडिया ठीक है ओके